स्वागत है आपका AR News India पर। मैं हूं आपके साथ आकिल रजा। बिहार की राजनीति में एक नाम आता है, राजेश रंजन। अब आप सोच रहे होंगे कि ये राजेश रंजन कौन है। दरअसल राजेश रंजन, जिनको pappu yadav के नाम से जानते हैं, मैं बात pappu yadav की कर रहा हूं। pappu yadav ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने Amitabh Bachchan को, जो बॉलीवुड के महानायक कहे जाते हैं, उनको दलाल बोला है। पूरा मामला क्या है उस पर जाएंगे, लेकिन उससे पहले pappu yadav के बारे में कुछ बता देते हैं। pappu yadav की पार्टी का नाम जन अधिकार पार्टी है। इससे पहले वो चार बार लोकसभा का चुनाव भी अलग-अलग जगहों से, अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूंसी से जीत चुके हैं। pappu yadav का नाम हर उस घड़ी में लिया जाता है जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, यानी मदद के लिए उनका नाम पुकारा जाता है। चाहे वो बिहार में बाढ़ आपदा का मामला हो या फिर अभी फ़िलहाल जो लॉकडाउन की स्थिति हुई थी पूरे देश में, उसमें मदद के लिए pappu yadav आगे आते हैं। यानी कि उनके ऐसे वीडियो सामने आते हैं जब सारे नेता अपने घरों में बैठे हुए होते हैं, उस वक्त pappu yadav सड़कों पर दिखाई देते हैं। और जब पटना में बाढ़ आई थी तब हमने देखा भी था वीडियो में वो किस तरह से पानी में घुसकर लोगों की मदद कर रहे थे। इसीलिए शायद उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल के नाम के आगे सेवक pappu yadav लिखा है। अब हम आते हैं सेवक pappu yadav ने क्या ट्वीट किया है Amitabh Bachchan को लेकर, और उन्होंने बॉलीवुड के महानायक कहे जाने वाले Amitabh Bachchan को दलाल क्यों बोला है। दरअसल सबसे पहले आप ये उनका ट्वीट देख लीजिए। सेवक pappu yadav अपने ट्विटर हैंडल पर लिख रहे हैं, अमिताभ जी डिजिटल पेट्रोल का भाव आसमान छू रहा है, अब ट्वीट ट्वीट नहीं खेलेंगे, पंप अटेंडेंट अब नहीं पूछता है कि कितना डालूं, आप महानायक नहीं पिंप हो सरकार का। दरअसल ये pappu yadav Amitabh Bachchan के पुराने ट्वीट को रीट्वीट, जो उन्होंने 24 मई 2012 को Amitabh Bachchan ने ट्वीट किया था, उस ट्वीट को रीट्वीट कर कर ये सवाल पूछ रहे हैं कि उस वक्त पंप अटेंडेंट आपसे पूछा करता था कि पेट्रोल कितने का डालूं, और अब ऐसे में जब पेट्रोल के प्राइस 80 तक पहुंच चुके हैं तो क्या आपको याद नहीं है कि पेट्रोल के प्राइस क्या हैं? अब आपका अटेंडेंट, पंप अटेंडेंट जो है वो नहीं पूछता है कि पेट्रोल कितने का डालूं। उस वक्त Amitabh Bachchan भी पेट्रोल के हाइक प्राइसेस को लेकर सवाल उठाया करते थे और यही याद दिलाने के लिए pappu yadav ने ट्वीट किया। ट्वीट में उन्होंने पिंप शब्द का इस्तेमाल किया जिसका मतलब दलाल होता है। तो ये बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि इससे पहले भी लगातार, चाहे वो अक्षय कुमार हो, बॉलीवुड की जो बड़ी हस्तियां हैं जो लगातार 2014 से पहले सवाल उठाती रही हैं, जिसमें अनुपम खेर, अक्षय कुमार, परेश रावल, Amitabh Bachchan, ये कई बड़ी हस्तियां हैं। इनके पुराने ट्वीट जो हैं वो रीट्वीट हो रहे हैं, लोग ढूंढ ढूंढ के निकाल रहे हैं। हद तो ये हो गई है कि अक्षय कुमार ने कुछ ट्वीट अपने डिलीट भी कर दिए, लोगों को मिल नहीं रहे, लेकिन जिन लोगों ने ले रखे हैं वो बार बार उनको सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं और उनसे सवाल तलब कर रहे हैं कि आखिर अब क्या आपको दिक्कत नहीं हो रही है? जब 40, 42, 45 तक पेट्रोल रहा था तब आपको दिक्कत होने लगी थी, आप ऐसे सोच रहे थे सबसे बड़े जनहितैषी हैं, लेकिन क्या अब आपको दिक्कत नहीं हो रही है जब पेट्रोल के प्राइस दिन ब दिन लगातार बढ़ रहे हैं? तो उन सारे लोगों के ट्वीट अब रीट्वीट हो रहे हैं, कुछ के स्क्रीनशॉट हैं जो सोशल मीडिया पर शेयर हो रहे हैं। लोग सवाल उठा रहे हैं कि आप कौन सी गहरी नींद में सोए हुए हो, आप तो अपने आप को बॉलीवुड के स्टार बताते हो, लोगों की चिंता करते हो, लेकिन अब क्या लोगों की आपको चिंता नहीं हो रही है? हद यह है कि पहले सिर्फ ट्विटर यूज़र यानी आम जो लोग थे वही ट्वीट कर रहे थे, सोशल मीडिया पर सवाल पूछ रहे थे, लेकिन अब जो है वो धीरे-धीरे पॉलिटिशियंस भी इसमें जुड़ चुके हैं। पहले कांग्रेस के पॉलिटिशियंस जुड़े जिन्होंने सवाल खड़े किए और अब pappu yadav का नाम आया और पप्पू ला-, pappu yadav ने बड़े ही सख्त लहजे में Amitabh Bachchan को पुराने ट्वीट की याद दिलाने की कोशिश की है। आपको क्या लगता है इस वीडियो को देखकर और इस उनके उन ट्वीट्स को लेकर आपको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, बाकी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। शुक्रिया।